हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class 6 की आपकी english की worksheet नंबर 35। डेट है आपकी 10 Feb 2021। आज की worksheet में बच्चों हम use of is am, is am and are पढ़ेंगे। इसके अलावा use of has and have को देखेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इज़ एम आर देख लेते हैं। जैसे कि देखिए, look at the picture and read the sentences. यहाँ पर आपको कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, like this is a flower, that is a butterfly, it is a computer, she is a dancer, he is a plumber. तो यहाँ पर आप जितने भी सेंटेंसेस देखो सारे ही सिंगुलर हैं, ठीक है। दिस आपका सिंगुलर है, डैट आपका सिंगुलर है, इट आपका सिंगुलर है, शी आपकी सिंगुलर है, ही आपका सिंगुलर है, ठीक है। तो जितने भी सिंगुलर नाउन और प्रोनाउन होते हैं उनके साथ हम इज़ का यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है आपको नोट कि we use is with singular noun और प्रोनाउन। तो जितने भी आप सेंटेंसेस लिखोगे जिसमें सिंगुलर हो उसमें आप इज़ का यूज़ करोगे, ठीक है। शी हो गया आपका, ही हो गया, इट हो गया, या किसी का नेम हो गया, ठीक है। तो इनके साथ सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन के साथ हम इज़ का यूज़ करते हैं, ओके। देन दिया गया है look at the picture and read the sentences below. यहाँ पर दिया गया है these are books की किताबें हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बुक्स हैं, एक बुक नहीं है, बहुत सारी बुक्स हैं, इसीलिए हम आर यूज़ कर रहे हैं। Those are vegetable की वो, अ, सब्जियाँ हैं। Those are trees, वह क्या है, पेड़ हैं। They are man, they are girls, ठीक है। तो इसमें क्या है, सारे ही प्लुरल हैं हमारे। तो जब भी प्लुरल होते हैं नाउन या प्रोनाउन तो उसमें हम आर का यूज़ करते हैं। आप ध्यान रखना, सिंगुलर में हम इज़ का यूज़ करते हैं, जितने भी सिंगुलर होते हैं उसमें इज़ का यूज़ करते हैं, और जब प्लुरल होते हैं यानी एक से ज़्यादा होते हैं तब हम आर का यूज़ करते हैं। जैसे दिस हमारा, अ, दिस प्लुरल है तो हम आर यूज़ करेंगे, दोज भी हमारा प्लुरल है तो हम आर यूज़ करेंगे, ठीक है। दे भी हमारा प्लुरल है, इसके अलावा वी भी हमारा प्लुरल होता है तो उसके साथ भी हम आर यूज़ करते हैं, ओके। उसके बाद है also remember the pronoun I always make, uh, use of am, that is. और उसके अलावा आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि जो आई होता है उसके साथ एम यूज़ होता है, ठीक है। सिर्फ आई एक ऐसा हमारा प्रोनाउन है जिसके साथ एम का यूज़ किया जाता है, ओके। जैसे I am a doctor, I am tired, I am a good swimmer, I am not a, ठीक है। तो हमें हमेशा आई के साथ एम यूज़ करना होता है। अब आपके लिए क्वेश्चन दिया गया है, now let us try to fill in the blanks with is, am और आर। जैसे फर्स्ट है आपका डैट डैश माई डॉल, तो डैट क्या है, सिंगुलर है, तो इसके साथ हम यूज़ करेंगे इज़, आई एस। सबसे फर्स्ट वाले में आप लिखेंगे इज़, आई एस, ठीक है। यहाँ से आप इसको फिल कर सकते हैं, ये रहा यहाँ से, ठीक है। दोनों ही साइड आपका लिखा गया तो आप यहाँ से एक एक करके फिल करेंगे। उसके बाद है आपका, अ, दिस इज़, ठीक है, हम इसमें फिल करेंगे इज़। दैज आर एप्पल्स, ठीक है, कि वह क्या है, एप्पल्स है, सेब है। It is a long story, those are sour grapes, ठीक है। फिर सिक्स है आपका the school is closed today.
I am a good student, she is beautiful girl, she is a beautiful girl, they are not my friends, he is my favourite teacher. तो इस तरह से आप ये fill in the blanks fill, fill करेंगे, अपनी नोटबुक में लिखेंगे, ठीक है। फिल करने के बाद use of has and have. अब हम हैज़ और हैव का यूज़ देखते हैं कि ये कैसे यूज़ होते हैं और कहाँ यूज़ होते हैं। तो similarly we use has with singular noun और प्रोनाउन, नाउन और pronoun, have with plural noun और प्रोनाउन। तो हैज़ का यूज़ हम कहाँ करते हैं, सिंगुलर के साथ, सिंगुलर नाउन और प्रोनाउन के साथ, और हैव का यूज़ करते हैं जितने भी हमारे प्लुरल नाउन और प्रोनाउन होते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं आपके लिए कि look at the pictures and, uh, the read the sentences. जैसे है ही हैज़ मैनी टॉयज़, कि उसके पास बहुत सारे खिलौने हैं। तो उसके, उसके क्या हुआ, उसके की english होती है आपकी ही, ठीक है। तो ही हमारा सिंगुलर है, इसीलिए हम इसके साथ हैज़ यूज़ करेंगे। Radha has a teddy bear, कि राधा के पास क्या है, टेडी बियर है। तो राधा एक सिंगुलर नाउन है हमारा, इसीलिए हम यहाँ पर हैज़ यूज़ करेंगे। She has a new ball, she भी हमारा क्या है, सिंगुलर है, इसीलिए शी के साथ हैज़ यूज़ किया जाएगा। The school has a big library, a triangle has three sides, okay. उसी तरह देखिए यहाँ पर प्लुरल के आपके एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। We have a pet dog, कि हमारे पास एक पेट डॉग है। दे हैव अ कार, कि उनके पास क्या है, एक कार है। You have a nice watch, तुम्हारे पास अच्छी, मतलब एक अच्छी घड़ी है। The student have their own, own lunch, I have a beautiful dress, ठीक है। तो जितने भी हमारे प्लुरल होते हैं उसमें हम हैव का यूज़ करते हैं, आई के साथ भी हैव का यूज़ होता है। इसके अलावा आपका यू हो गया, ठीक है, दे हो गया, वी हो गया, ठीक, इन सब के साथ हम हैव यूज़ करते हैं। बल्कि हैज़ हम ही के साथ, शी के साथ या फिर इट के साथ या किसी का नेम हो वहाँ पर हैज़ यूज़ करते हैं, ठीक है। आई होप आपको ये डिफरेंस पता चल गया हो। अब आपके लिए क्वेश्चंस दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि now let us try to fill in the blanks with has और हैव। तो फर्स्ट है आपका माई स्कूल, इसमें आप लिखेंगे my school has a large auditorium. उसके बाद है शी, तो शी हैज़ ब्लैक हेयर, क्योंकि ब्लैक, अ, शी हमारा क्या है, एक सिंगुलर है। He has many bats, they have no mobile phone, Ravi has a new umbrella. Ravi क्या है हमारा, एक नाउन है और सिंगुलर नाउन है, इसीलिए हम हैज़ यूज़ करेंगे। सिक्स है आपका you have a lovely smile, it has many stories, I am, I have a blue pen, ठीक है, आई के साथ हम यहाँ पे यूज़ करेंगे हैव, ठीक है, कि मेरे पास एक ब्लू पेन है। नाइन्थ है आपका we have friends here. Tenth है आपका the teachers dash a lot of knowledge, तो यहाँ पर टीचर्स लिखा हुआ है, इसीलिए हम यहाँ पर हैव का यूज़ करेंगे। अगर टीचर होता तो हम हैज़ यूज़ करते, एच ए एस, ठीक है, लेकिन टीचर्स है, प्लुरल है, इसीलिए हम हैव यूज़ करेंगे। ओके, तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.